36 गड़ को धान का कटोरा कहा जाता है इसी धान से अप्रदेश में एथिनौल बनाया जाएगा मुख्यमंत्री भूपेश की अथक प्रियासों के बाद केंद्र सरकार से इसकी अनुमत्ती बिली है इसके बाद अब जाकर एथनौल की दर्ते हुई है मुख्यमंत्री भगेल की कोशिशों का लाब अप्रदेश की किसानों को मिलेगा से जो इतनाल बनेगा उसका रेज़ भारत सरकार में इंडिया नायल में तय नहीं किया था वो लगातार हम लोगों का आगरा दवाव से ही यह संबाव हो पाया और आपको बताते में मुझे प्रसमत्ता है पीछले मैंने हम लोगों ने मुख्यमंत्री भूपेश बगेल ने कहा कि केनर से अनुमती मिलने और एथिनॉल का रेट तै होने के बाद अब तेजी से इस दिशा में काम किया जा रहा है सरकार में छे कम्पनियों में MOU भी साइन कर लिये गए है एक साल के अंदर प्रदेश में इसके प्लांट भी तैयार हो जाएंगे प्रदेश में तैयार एथिनॉल भारत सरकार 54 रुपिये प्रति लीटर की दर से खरीदेगी पता दे कि प्रदेश में सबसे ज्यादा धान का उतपादन होता है सारजनिक वित्रण प्रणाली के लिए धान की खरीदी के बाद भी लगबग 25 लाक मेट्रिक टन धान अतीशेश रहता है अब इसी धान से एथिनॉल का निर्माट किया जाएगा पेट्रोल के साथ मिलाकर एथिनॉल फ्यूल की तरह प्रियोग होता है ये शक्रा वाली फसलों से भी तयार होता है एथनॉल में 35 पीसदी ऑक्सीजन होता है इसके फ्रियोग से 35 पीसदी कम कार्बन का उचसरजन होता है एथनॉल एको फ्रेंडली फ्यूल मना जाता है जीवाश्रम इधन से होने वाले खत्रों से पर्यावरन को बचाता है गर्मी में भी धान लेते हैं तो ऐसे इस्तिती में किसानों को वाजिब दर मिले इसके लिए हमने एथनॉल जो 36 जो धान है उसको हम लोग एथनॉल की रूप में प्रयोग करें मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने कहा कि एथनॉल उस धान से बनेगा जो सेंट्रल पुल और स्टेट पुल में खरीदी के बाद भी बच जाता है इससे किसानों को धान बेचने के अलावा अतरिक ताय होगी जहां प्लांट लगेगा वहां लोगों को रोजगार मिलेगा किसानों की आर्थिक सिती मजबूत होगी